हलो फ्रेंड्स, वेलकम टू नोलेज हब हरी मिर्च के फायदे खाना खाते है समय साथ में हरी मिर्च खाना तो हर कोई पसंद करता है फायदी किसी को पता होगा कि हरी मिर्च सेहत के लिए बहुत ही फायदे मन्द होती है इसमें विटामीन A, B6, C, आइरन, कोपर, पोटेशियम, प्रोटीन और कार्बो आइडरेट बरपूर मात्राम होते है जो सरीर को कई तरह की बिमारियों से दूर रखते है इसके अलावा इसमें बिटा के रोटीन जैसे तत्व होते हैं जो आपके स्वाष्टे को ठीक रखते हैं हालखी में हुए सोध में इस बात का खुलासा किया गया कि हरी मिर्च खाने से स्वाष्टे समंदी कई समश्यों से छुटकारा पाया जा सकता है आँखों और तवचा के लिए फायदे मन्द विटामीन A से बरपूर हरी मिर्च आँखों और तवचा के लिए बहुत फायद मन्द होती है आँखों का और तवचा के सुखे फन को दूर करने के लिए हरी मिर्च सबसे अच्छा तरीका है विटामीन C और बीटा के रूटीन इन प्रोब्लम को दूर रखने में मदद करता है हरी मिर्च को हमेशा अंधेरी जगे पर ही रखें रोस्तनी में रखने से इसके अंदर मौजूद विटामीन C खत्म हो जाता है कैंसर हरी मिर्च का सेवन करने से आप फेपडो के कैंसर से लेकर लंग्स के कैंसर से बचे रह सकते हैं इसमें मौजूद एंटी अक्सिडेंट आपके सरीर की इम्मुनिटी को बढ़ा कर आपको कैंसर से लड़ने में मदद करते हैं इसलिए रोज़ना खाने के साथ इसका सेवन्द जरूर करें हाई बलड प्रेशर अक्सर इस तरह के मरीजों को फीका और कम तेल का खाना खाने के लिए कहा जाता है हरी मिर्च में उच्छ रगत चाप को नियंतरित रखने के गुन होता है इसलिए इस तरह के मरीज अपने आहार में दो से तीन हरी मिर्च की जरूर सामिल करें इसके अलावा इसे खाने से बलड सुगर भी कंट्रोल में रहता है हरी मिर्च को रात को एक गलास में विगो कर रखें और सुबह खाली पीट इसके निकालने के बाद पानी को पी लें एक हफ़ते तक इसे पीने से आपका सुगर कंट्रोल में रहता है इसके अलावा इसके सेवन से आप दमा, दिमागी बिमारिया और बेक्टिरियल इंफेक्शन से दूर रहता है पाचन क्रिया को मजबूत करता है रोजाना हरी मिर्च खाने से पाचन तंत्र ठीक रहता है इसमें विटामिन C परियाप्त मात्रा में होता है जो सरीर में मौझूद दूसरे विटामिन को अशोचित करने में मदद करता है इसके अलावा रोजानाई से खाने से सरीर में एंटियोक्षिडेंट की मात्रा ठीक रहती है जिसे पाचन तंतर सुचारू रूप से बना रहता है वजन गटाने में सायक हरी मिर्च खाने से सरीर में बढने वाली उस्मा के रोरी बर्न करती है इसमें मुझूद डाइटरी फाइबर सरीर में ज़्यादा उस्मा को बनाते हैं जिससे इसके सेवन से वजन गटाने में मदद मिलती है इसके अलावा इसे खाने से मेटाबॉलिजम का अस्तर भी बढ़ता है ओके फ्रेंड्स थैंक्स पूर वाचिंग इस वीडियो